तो गाइज आज की इस कहानी को पूरा सुनने के बाद आपको बताना कि समझदार कौन है। कहानी बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। एक बूढ़ा अंकल ठेले में तरबूज बेच रहा था और वो तरबूज को बेचने के लिए एक बोर्ड लगा के रखा था और उस बोर्ड में लिखा था कि एक तरबूज का तीस रुपया, लेकिन तीन तरबूज का सौ रुपया। तभी उसी रास्ते से एक यंग आदमी गुजरता जो अपने आप को काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट समझता था। उसका नज़र अंकल जी का उस बोर्ड की तरफ पड़ा तो उसने बोर्ड को पढ़ने के बाद मन ही मन मुस्कुराया और सोचा कि चलो आज अंकल जी का मजे ले लेते हैं। तभी वो अंकल जी के ठेले के पास गया और अंकल को तीस रुपया देते हुए बोलता कि अंकल एक तरबूज दे दीजिए, क्योंकि तीस रुपये में एक तरबूज था। तो अंकल ने उसको तीस रुपया का एक तरबूज दे दिया। इसके बाद वो फिर से अंकल को तीस रुपया देता है और बोलता है कि अंकल जी और एक तरबूज हमको दे दीजिए। तो अंकल ने उसको फिर से और एक तरबूज दे दिया। इसके बाद वो फिर से और एक बार अंकल जी को तीस रुपया देते हुए बोलता है कि अंकल जी और एक तरबूज दे दीजिए। तभी अंकल जी ने उसको फिर से और एक तरबूज दे दिया। तभी वो अंकल जी को मुस्कुराते हुए बोलता है कि अंकल मैंने तीन तरबूज नब्बे रुपये में खरीद ली और आपने बोर्ड में लिखा है कि तीन तरबूज का सौ रुपया। अंकल ये धंधा वंधा अब आपकी बस की बात नहीं है। इसके बाद अंकल जी ने जो जवाब दिया ना वो सुन के हमको बहुत ही अच्छा लगा। तभी अंकल मन ही मन मुस्कुराते हुए बोलता है कि बेटा तुम चाहता तो एक तरबूज खरीद के घर जा सकता था, मगर हमको धंधा सिखाने के लिए तुम तीन तरबूज खरीद के ले जा रहा है। तो गाइस अब आपको बताना कि समझदार कौन है और आपको इस कहानी से क्या सीखने को मिला। तो वीडियो को लाइक शेयर और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।